इस लेक्चर में हम loss of head due to sudden enlargement हम देखेंगे। तो देखिए पाइप है, उस पर पानी आपका फ्लो हो रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या हो गया, सडन enlargement हो गया। अब सडन enlargement यहाँ पे होगा तो पानी का क्या हो जाएगा, सेपरेशन हो जाएगा पाइप से। तो उसके कारण क्या होगा, यहाँ पे एडीज फॉर्मेशन हो जाएगी। और जब भी एडीज फॉर्मेशन होता है या वेक फॉर्मेशन होता है, उसके कारण क्या होता है, लॉसेस होता है। तो हमको लॉसेस किसके कारण निकालना है, ड्यू टू सडन enlargement के कारण निकालना है। तो देखिए इसको मैंने लिया है, it is our section number 1। Section number 1 पे पानी की वेलोसिटी we one है और पानी पे जो प्रेशर फोर्स लग रहा है that is P one A one लग रहा है। ये सेक्शन 2 है, यहाँ पे पानी की वेलोसिटी we to हो गई और यहाँ पे पानी पे प्रेशर फोर्स लग रहा है पी टू ए टू लग रहा है। और देखिए ये जो आपका सेक्शन है जहाँ पे एडीज फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे भी क्या लगेगा, प्रेशर फोर्स लगेगा। वो कितना लगेगा, P dash A two minus A one लगेगा। यहाँ पे पी डैश की वैल्यू पी वन के जितना आएगी, ये हमने एक्सपेरिमेंटली कैलकुलेट किया है। तो ये जो आपकी इक्वेशन आती है ये एक्सपेरिमेंटली कैलकुलेट करते हैं। ये प्रेशर फोर्स किधर है, यहाँ पे आपका एडीज फॉर्मेशन हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे कितना प्रेशर फोर्स आएगा, that is P dash A two minus A one आपका आएगा। तो स्टार्टिंग में हम क्या करते हैं, हम बर्नौलीज इक्वेशन लगाते हैं किस सेक्शन में, सेक्शन 1 और सेक्शन 2 के बीच में। तो बर्नौलीज इक्वेशन आपकी कहती है P one by rho g plus V one square by two g plus Z one is equal to P two by rho g plus V two square by two g plus Z two plus H E. H E क्या है, it is head loss due to sudden enlargement. Sudden enlargement के कारण यहाँ पे कितना हेड लॉस हो रहा है वो हमें निकालना है। तो यहाँ पे आपको जेड वन बराबर जेड टू नजर आ रहा है, तो यहाँ पे आपका फॉर्मूला बन जाएगा P one by rho g plus V one square by two g equal to P two by rho g plus V two square by two g plus H E. इसको हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेंगे, सॉल्व कर लेंगे। इन दोनों टर्म को मैं इक्वल टू को इस साइड ले जाऊंगा तो एच ई आ जाएगा, हेड ऑफ हेड लॉस आ जाएगा ड्यू टू सडन enlargement. कितना आएगा, that is P one minus P two by rho g plus V one square minus V two square by two g. अब हम क्या करेंगे, हम ये वाली वैल्यू निकालना का प्रयास करेंगे। हम ये वाली वैल्यू निकालेंगे, that is P one minus P two divided by rho g. अगर ये वाली वैल्यू आ गई, यहाँ पे हम पुट कर लेंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे तो एच ई आ जाएगा। क्या आ जाएगा, हेड लॉस आ जाएगा ड्यू टू सडन enlargement आ जाएगा। तो देखिए अगर ये वाली वैल्यू निकालना है तो पहले हम एक इक्वेशन बना रहे हैं, क्या लिख रहे हैं, net force in x direction हम लोग निकाल रहे हैं। एक्स डायरेक्शन में कितना नेट फोर्स लगेगा, तो एक्स डायरेक्शन में देखिए एक तो ये लग रहा है पी वन ए वन लग रहा है, एक आपका पी टू ए टू लग रहा है और यहाँ पे भी लग रहा है आपका एक फोर्स, कितना लग रहा है, P dash A two minus A one लग रहा है, वो यहाँ पे लग रहा है, ठीक। तो पी डैश को हम कितना ले लेंगे बाद में, पी वन लिख देंगे। तो देखिए net force in X direction में लिखता हूँ, that is P one A one, इसको पॉजिटिव लिया, इसको भी मैंने पॉजिटिव लिया क्योंकि इसका भी डायरेक्शन आगे की ओर है, plus P dash A two minus A one, इसको मैंने निगेटिव लिया क्योंकि इसका डायरेक्शन अपोजिट डायरेक्शन में है। तो यहाँ पे देखिए हम जानते हैं P dash equal to P one, तो यहाँ पे मैं वैल्यू पुट कर देता हूँ, तो ये आपकी इक्वेशन बन गई। अब मैं पी वन में ए टू का मल्टीप्लाई कर दूंगा, पी वन में ए वन का भी मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो आपकी ये वाली इक्वेशन बन जाएगी। इस इक्वेशन में देखिए ये पी वन ए वन से ये वाला पी वन ए वन आपका कट जाएगा, तो आपका एफ एक्स आपको मिल जाएगा। एफ एक्स कितना मिलेगा, that is P one minus P two into A two. ये देखिए इन दोनों में ए टू मैंने कॉमन ले लिया, बचेगा क्या, P one minus P two आपका बचेगा। तो देखिए हमें तो निकालना P one minus P two divided by rho g की वैल्यू, यहाँ से तो खाली देखिए ये एफ एक्स के टर्म में ये वाली वैल्यू आई है। अब हम आगे बढ़ते हैं, अब हम क्या निकालते हैं, momentum per second at section one निकालते हैं। तो मोमेंटम पर सेकंड की इसने बात करी है, मोमेंटम क्या होता है, that is mass into velocity होता है। यहाँ पे मोमेंटम पर सेकंड की बात कर रहा है, मतलब mass into velocity divided by time की बात कर रहा है। तो देखिए हम जानते हैं डेंसिटी इक्वल टू क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम होता है। तो हम मास की जगह लिख सकते हैं, मास की जगह लिख सकते हैं that is our density into volume हम लिख सकते हैं। तो देखिए ये जो आपकी इक्वेशन हो गई, इसको मैं लिख सकता हूँ density into volume into velocity divided by time लिख दिया। अब देखिए वॉल्यूम डिवाइडेड बाय टाइम ये क्या आ जाएगा, क्यू आ जाएगा, ये डिस्चार्ज आ जाएगा। तो वॉल्यूम डिवाइडेड बाय टाइम को मैंने क्यू लिख दिया, that is density into Q into velocity लिख दिया, ठीक। तो momentum per second at section one ये आपका कितना आया, rho A one V one into V one. अब देखिए यहाँ पे क्यू है, क्यू के टर्म में है, तो हम क्यू को क्या लिख सकते हैं, ए इंटू वेलोसिटी लिख सकते हैं। रो क्यू की जगह मैंने क्या लिख दिया, एरिया इंटू वेलोसिटी लिख दिया, और वेलोसिटी एक बाहर भी है, तो आपका ये, ये वाली टर्म आ गई, rho A V into V आ गई, rho A V into V आ गई। तो ये वाली टर्म को हम क्या बोलते हैं, that is momentum per second at section one. तो ये हमने लिखा rho A one V one into V one. तो we one और we one का मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो ये आ जाएगा rho A one V one square आ जाएगा। इसी तरह मैं momentum per second at section two निकाल लेता हूँ, तो ये क्या आएगा, rho A two V two into V two आ जाएगा। तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो ये आपका आएगा rho A two V two का होल स्क्वायर आ जाएगा। हम जानते हैं फोर्स क्या होता है, it is rate of change of momentum होता है। तो देखिए एफ एक्स इक्वल टू क्या है, it is change of momentum per second, that is rate of change of momentum. तो देखिए मैंने इन दोनों मोमेंटम को मैं माइनस कर देता हूँ, मैंने क्या करा, फाइनल मोमेंटम, ये आपका फाइनल मोमेंटम है, उसमें से मैंने इनिशियल मोमेंटम को माइनस कर दिया तो फोर्स आ गया। कितना आ गया, rho A two V two square minus rho A one V one square आपका आ गया। अब हम जानते हैं ये एफ एक्स किसके बराबर है, ये एफ एक्स आपका किसके बराबर है, that is P one minus P two into A two के बराबर है। तो ये एफ एक्स की जगह मैं लिख सकता हूँ P one minus P two A two में लिख सकता हूँ equal to rho A two V two square minus rho A one V one square. अब इस वाले इक्वेशन से हम रो को भी बाहर ले सकते हैं। देखिए रो को मैंने बाहर ले लिया, अब ये आ गया P one minus P two A two और ये देखिए A two V two square minus A one V one square. अब देखिए हमें we one की वैल्यू की ज़रूरत हमको पड़ेगी, हम क्या लगाएंगे, कंटिन्यूटी इक्वेशन लगाएंगे। किस पॉइंट पे लगा रहे हैं, वन और टू के बीच में लगा रहे हैं। तो यहाँ पे कंटिन्यूटी इक्वेशन क्या होगी, A one V one equal to A two V two होगी। चलिए यहाँ पे ए वन, ए वन आपका कितना आ जाएगा, that is A two V two upon V one आपका आ जाएगा। तो यहाँ पे हमने कंटिन्यूटी इक्वेशन लगाई और हमने ए वन की वैल्यू निकाल ली, ठीक है, मैंने इसकी वैल्यू निकाली यहाँ पे, ठीक है। ए वन की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, that is A two V two upon V one. अब ए वन की वैल्यू मैं यहाँ पे पुट कर दूंगा, मैंने ए वन की वैल्यू देखिए यहाँ पे पुट कर दी, ठीक है। हमने किसकी वैल्यू निकाल ली, ए वन की वैल्यू निकाल ली, कंटिन्यूटी इक्वेशन लगा के निकाल ली। ए वन कितना है, A two V two upon V one आ गया। तो ए वन की वैल्यू मैंने पुट कर दिया यहाँ पे, कितना पुट कर दिया, A two V two upon V one. तो यहाँ पे देखिए we one square है, ये we one square में से ये स्क्वायर को मैं इससे काट देता हूँ, ठीक। तो अब आपकी इक्वेशन क्या बन जाएगी, that is P one minus P two A two और rho A two V two square minus A two V one V two. तो यहाँ से हम ए टू को बाहर ले सकते हैं। देखिए यहाँ से मैंने ए टू को बाहर ले लिया, तो आपका ये जो ए टू है इससे ये ए टू आपका कट जाएगा, ठीक। अब देखिए हमें क्या चाहिए, P one minus P two divided by rho g चाहिए। अब रो से मैं इसको डिवाइड भी कर देता हूँ, तो ये आपकी इक्वेशन बन गई। ये आपकी इक्वेशन क्या बन जाएगी, P one minus P two by rho is equal to V two square minus V one V two. अब दोनों साइड में जी से डिवाइड कर देता हूँ, दोनों साइड देखिए मैंने ये जी से डिवाइड कर दिया, आपकी इक्वेशन बन गई P one minus P two divided by rho g is equal to V two square minus V one V two by g. तो देखिए आपको इसकी वैल्यू मिल गई, हमको इसकी वैल्यू मिल गई। तो इसकी जगह मैं क्या पुट कर दूंगा, ये वाली वैल्यू पुट कर दूंगा। तो देखिए मैं इसको पुट कर देता हूँ, तो आपका एच ई बराबर क्या आ गया, V two square minus V one V two by g plus V one square minus V two square by two g आपका आ गया। तो यहाँ पे जी है, यहाँ पे टू जी है, हम एलसीएम ले लेंगे टू जी को, तो टू का मल्टीप्लाई यहाँ पे भी हो जाएगा और टू का मल्टीप्लाई यहाँ पे भी हो जाएगा। तो अगली जो स्टेज आएगी उसमें हम क्या लिखेंगे, two V two square minus two V one V two plus V one square minus V two square. अब देखिए यहाँ पे टू वी टू स्क्वायर है और यहाँ पे क्या है, वी टू स्क्वायर है, तो यहाँ पे माइनस कर देंगे तो वी टू स्क्वायर आपका बचेगा। तो हमने लिखा H E equal to V two square minus two times V one V two plus V one square upon two G. तो देखिए इसको हम क्या लिख सकते हैं, ऊपर वाले को हम लिख सकते हैं that is V one minus V two का whole square divided by two G. तो ये आपने एच ई निकाल लिया, आपने हेड लॉस निकाल लिया, loss of head due to sudden enlargement. Sudden enlargement के कारण हेड लॉस कितना आएगा, that is V one minus V two का whole square by two G. Thank you.